StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable।
Hello everyone, welcome to study IQ। मैं प्राची आपका environment and ecology current affair में बेहद स्वागत करती हूँ। जैसे कि आप सब जानते हैं, ये हमारा एक weekly current affair का प्रोग्राम है जिसमें हम पूरे हफ्ते के जो भी आर्टिकल्स आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट थे उनको कवर करते हैं। यदि आपने पहले वाले वीडियोस को नहीं देखा है तो उनको ज़रूर कवर कर लीजिएगा ताकि आपका जो पूरा करंट अफेयर है वो एक सीक्वेंस में कवर हो जाए। तो आइए सबसे पहले देखते हैं कि हम कौन-कौन से आर्टिकल्स को आज के क्लास में कवर करेंगे। पहला सबसे important topic, the biological diversity amendment bill 2021। तो इस मुद्दे को सबसे ज़्यादा डिटेल में हमें पढ़ना है क्योंकि ये वेरी इंपॉर्टेंट है। तो हम देखेंगे कि एक्चुअल एक्ट उसके प्रोविजंस क्या हैं, देन हम देखेंगे कि इस बिल के द्वारा कौन से जो चेंजेस हैं वो प्रपोज किए जा रहे हैं, एंड देन थर्ड हमें पता होना चाहिए कि इस बिल का जो क्रिटिसिज्म देखने को मिल रहा है वो किस आधार पे हो रहा है। परफेक्ट है। सेकेंड टॉपिक जो हमारा होगा वो होगा एथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम। तो एथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम की अगर बात करें तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से बेसिकली, अ, काफ़ी प्रोएक्टिवली इसको प्रमोट किया जा रहा है। तो एथेनॉल ब्लेंडिंग होता क्या है, इसके बेनिफिट्स क्या हैं, इसको हम डिटेल से कवर करेंगे। देन है रेडियो कॉलर्स। तो चीता की डेथ की न्यूज़ तो आपने सुनी ही होगी। कुछ एक्सपर्ट्स का मानना यह है कि शायद ये रेडियो कॉलर्स ही हैं जो कॉज कर रहे हैं चीता की डेथ को। तो इन रेडियो कॉलर्स का यूज़ क्या है, कैसे ये चीता की डेथ में इन्वॉल्व हो सकते हैं एंड इनको रिमूव करना क्यों ज़रूरी है, ये समझेंगे। नेक्स्ट टॉपिक है लैंडस्लाइड्स एंड इससे नेक्स्ट वाला जो है फ्लैश फ्लड है। तो ये दोनों ही टॉपिक ना सिर्फ आपके एनवायरनमेंट के लिए ज़रूरी है, आप प्रीलिम्स के लिए इनको पढ़िए, बल्कि डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है। यूपीएससी ऑलरेडी क्वेश्चन पूछ भी चुका है मेंस में एंड ज्योग्राफी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी आप इसको पढ़ सकते हैं। तो इनको जो है डिटेल में कवर करेंगे। देन है डीप सी माइनिंग। तो डीप सी माइनिंग के लिए क्या चैलेंजेस हैं अगर हम एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें, ये हमने एक बार पहले भी कवर किया था। आज एक बेसिक रिवीजन कर लेंगे what is deep sea mining and इसके साथ ही जो हमारी इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी होती है उसको भी थोड़ा सा जानेंगे। देन नेक्स्ट टॉपिक हमारा कंजर्वेशन ऑफ वेस्टर्न घाट। तो वेस्टर्न घाट बायोडाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा रिच वाला एरिया है एंड वेस्टर्न घाट्स के प्रोटेक्शन को लेकर ऑलरेडी कुछ कमिटीज़ की रिपोर्ट आ चुकी थी, राइट है। तो वेस्टर्न घाट्स पे अब हाल फिलहाल में जब हम कुछ एक्सट्रीम वेदर इवेंट्स देख रहे हैं और जिसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा वहाँ की बायोडाइवर्सिटी, वहाँ के जो लोग हैं उनको एक नुकसान देखना पड़ रहा है, तो उन रिपोर्ट्स का जिक्र बार-बार आ रहा है, राइट है। तो हम उन रिपोर्ट्स के बारे में भी डिस्कस करेंगे और वेस्टर्न घाट का भी जो एक बेसिक इंट्रोडक्शन है जो आपको पता होना चाहिए उसको भी यहाँ पे कवर करेंगे, ठीक है। अ, इसी के साथ मैं आपको क्लास में आगे ले जाने से पहले बता देती हूँ कि हमारा जो जुलाई वाला बैच था उसके एडमिशन्स जो है थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई को क्लोज हो रहे हैं। तो जल्दी से एडमिशन ले लीजिए ताकि शाम को छः बजे से जो क्लासेस हो रही हैं उनमें आप इनरोल हो जाए और फटाफट अपना सिलेबस जो है पढ़ना स्टार्ट कर दें। तीनों लैंग्वेजेस में कोर्स आपको मिल जाएगा।
और प्रॉपर आपको नोट्स यहाँ पे मिलेंगे, लाइव क्लासेस आपकी होती है, फैकल्टीज के साथ आपका वन टू वन इंटरेक्शन होता है एंड साथ ही आपको मेंटोरशिप भी प्रोवाइड कराई जाती है ताकि अगर आप किसी भी प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं, आपके जो मेंटोर हैं वो आपको यहाँ पे हेल्प आउट करते हैं। इस बैच के बारे में if you want to ask anything और जो भी मैं आपको पढ़ा रही हूँ, अगर आप इसकी पीडीएफ को भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो मुझे टेलीग्राम चैनल पे आप ज्वाइन कर सकते हैं, यूपीएससी विद प्राची। इन दोनों इन्फॉर्मेशन के बारे में क्लास के एंड में भी बात करेंगे। अभी जो है अपने पहले टॉपिक की तरफ हम मूव ऑन करते हैं। Okay, biological diversity amendment bill 2021। तो अभी देखिए लोकसभा की तरफ से इस बिल को जो है पास कर दिया गया है एंड ये अमेंडमेंट किसमें कर रहा है? ये अमेंडमेंट करेगा आपका बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट 2002, यानी कि 2002 का जो हमारे पास पहले से जैव विविधता अधिनियम था उसके अंदर कुछ चेंजेस जो है लाए जा रहे हैं। तो पहले हमें जो फंडामेंटल एक्ट है उसके बारे में पता होना चाहिए। देखिए नाम से ही पता चल रहा है कि इसका एम क्या होगा, भारत की जो जैव विविधता है, भारत की जो बायोडाइवर्सिटी है उसको प्रोटेक्ट करना और बेसिकली जो हमारे बायोलॉजिकल रिसोर्सेज हैं उनको जब हम यूज़ करें तो काफ़ी सस्टेनेबल मैनर में करें, क्योंकि देखिए हमारी जो बायोडाइवर्सिटी है, हमारा फ्लोरा फ्यूना है, उसका तो हम यूज़ करते ही हैं। पौधों से हमें मेडिसिन मिलती है, फूड मिलता है, बहुत सारी इकोसिस्टम की सर्विसेज मिलती हैं, राइट। तो उसका यूज़ तो करना है बट सस्टेनेबल मैनर में करना है एंड उसको प्रोटेक्ट भी करना है। That is the aim of the act, right. फिर यहाँ पे देखो बोला गया है कि जो बेसिकली ये बायोलॉजिकल हमारे रिसोर्सेज हैं, इनसे जो नॉलेज मिलती है और उस नॉलेज का जो आप यूज़ कर सकते हो वो ना जब भी उससे कोई बेनिफिट अराइज हो तो उसका एक इक्विटेबल शेयरिंग होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल अगर कोई पर्टिकुलर ट्राइब किसी मेडिसिनल प्लांट के बारे में जानती है, कल को कोई कंपनी आके उस प्लांट की उस नॉलेज का यूज़ करके कोई मेडिसिन को मार्केट में उतार देती है, they will earn very huge amount of profit out of it. तो उस ट्राइब को भी इसका जो बेनिफिट का एक हिस्सा है वो मिलना चाहिए, राइट। तो इसको भी जो है यहाँ पर मेंशन किया गया है। देन देखिए भारत ने कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी को भी साइन किया हुआ है, तो इसको लेकर हमारी जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज बनती हैं, जो हमारी ऑब्लिगेशंस बनती हैं, उनको फुलफिल करना, इसके लिए भी इस एक्ट में जो है बातें कही हुई हैं। ये जो एक्ट है हमारी बायोलॉजिकल रिसोर्सेज को रेगुलेट करने के लिए एक थ्री टायर एडमिनिस्ट्रेटिव जो है ढांचा हमें देता है। नेशनल लेवल पर हमारे पास एक नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी है, स्टेट लेवल पर हमारे पास स्टेट बायोडाइवर्सिटी बोर्ड्स हैं, एंड then अगर आप देखोगे लोकल लेवल पर बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमिटीज हैं। परफेक्ट है।
यहाँ पे देखिए ये कहा गया है, यदि किसी कंपनी के द्वारा, किसी व्यक्ति के द्वारा हमारी जो बायोडाइवर्सिटी है उसको हार्म पहुँचाया जाता है या फिर उसकी रिसोर्सेज को यूज़ करके कोई बेनिफिट जो है लिया जाता है एंड उसकी इक्विटेबल एंड फेयर शेयरिंग नहीं की जाती है, या फिर आप हमारे देश की बायोलॉजिकल रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करते हो, तो ये एक ऑफेंस होगा, ये एक अपराध होगा। और यहाँ पे इसको जो है बेसिकली एक नॉन बेलेबल कॉग्निजेबल ऑफेंस जो है बेसिकली कहा गया है। तो दिस इज तो लाइक हमारा जो एक बेसिक एक्ट है वो है। अब इस एक्ट में ही कुछ चेंज करने के लिए अमेंडमेंट बिल जो है लोकसभा की तरफ से पास किया गया है। इस बिल में क्या कहा गया है अब इसको समझते हैं। सबसे पहले तो ये कहा गया है कि जो आयुष प्रैक्टिशनर्स हैं उनको हम कुछ एग्जेम्पशंस देंगे। कैसे? देखो मैंने आपको क्या बताया कि जो हमारी बायोलॉजिकल रिसोर्सेज हैं वो हमारी प्रॉपर्टी है, राइट, हमारे संसाधन है। तो अगर कोई इनका यूज़ करना चाहता है तो आपको प्रायर अप्रूवल लेनी पड़ेगी, ठीक है, ताकि हम पता कर सकें एक्चुअली आप कर क्या रहे हो। इस वाले बिल में ये कहा गया कि जो रजिस्टर्ड आपके आयुष मेडिकल प्रैक्टिशनर्स होंगे उनको दरअसल स्टेट बायोडाइवर्सिटी बोर्ड को है ना पहले से जो है एक इंफॉर्मेशन देने की जो है ज़रूरत नहीं रहेगी अगर वो बायोलॉजिकल रिसोर्सेज का कुछ सर्टेन पर्पस के लिए यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। देखिए जो आयुष हमारी चिकित्सीय प्रणाली है वो बहुत ज़्यादा जो मेडिसिनल प्लांट्स वगैरह होते हैं उनको यूज़ करती है, तो यहाँ पे छूट जो है इनको दी गई है। दूसरा कहता है कि जो बेसिकली मेडिसिनल प्लांट्स हैं उनके कल्टीवेशन में भी कुछ एग्जेम्पशंस दी गई हैं, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किया है, कुछ मेडिसिनल प्लांट्स को भी क्या है बेसिकली एक्सक्लूड कर दिया गया है, ठीक है, जो कि हमारा बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट था उसके प्रीव्यू को देखते हुए। इसका मतलब ये होगा कि जो कल्टीवेटेड मेडिसिनल प्लांट्स है जिनको हमने वेरियस पर्पस के लिए बेसिकली कल्टीवेट किया है, है ना, वो इस एक्ट की रिक्वायरमेंट और रेगुलेशंस के अंडर नहीं आएँगे, कुछ को छूट दे दी गई है, ठीक है। इसके अलावा देखिए क्या कहा गया है कि जो रिसर्च एंड पेटेंट की एप्लीकेशन होगी, मान लीजिए आपको कुछ भी ऐसा मिला है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और आप उसका पेटेंट कराना चाहते हैं, अपने नाम पे उस चीज़ को जो है बेसिकली रजिस्टर कराना चाहते हैं काइंड ऑफ, तो जो उसकी एप्लीकेशन का एक प्रोसेस रहेगा उसको यहाँ पे इजी किया जा रहा है, फास्ट ट्रैक किया जा रहा है, ठीक है। इसके अलावा देखिए जो ऑफेंस का क्लासिफिकेशन था उसमें भी चेंज किया जा रहा है। पहले ये क्रिमिनल ऑफेंस था, नॉन बेलेबल था, अब जो है बेसिकली इसके काफ़ी सारे जो प्रोविजंस हैं उनको वो सिविल ऑफेंस की कैटेगरी में लेकर आना चाहते हैं। परफेक्ट है। इंपॉर्टेंट पॉइंट एक ये है कि फॉरेन इन्वेस्टमेंट को बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी में अलाउ किया गया है, यानी कि यदि कोई विदेशी कंपनी कोई भी हमारे जो है संसाधनों में रिसर्च करने के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहता है तो नॉट अलाउड, राइट। लेकिन कहा क्या गया है कि भाई वो जो आना चाहिए ना इन्वेस्टमेंट, वो दरअसल क्या है किसी भारतीय कंपनी के बेसिकली द्वारा ही आना चाहिए, यानी कि जो रास्ता होगा वो इंडियन जो कंपनी होगी उसके जो है थ्रू होकर जाएगा, ठीक है।
इसके अलावा देखेंगे एक ना मेंबर सेक्रेटरी पोस्ट का इंट्रोडक्शन किया गया, एक नई पोस्ट जो है इंट्रोड्यूस की गई है इस बिल में। आ, कहा जा रहा है कि ये जो पोस्ट होगी एक चीफ कोऑर्डिनेटिंग जो ऑफिसर होते हैं नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी में, उसके लिए जो है काम करेगी, ठीक है। तो जो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट के तहत रिस्पॉन्सिबिलिटीज निकल कर आती हैं उनका जो है एक तरीके से पालन हो रहा है या नहीं हो रहा है, वो सारी चीज़ें एक चीफ जो है बेसिकली कोऑर्डिनेटिंग ऑफिसर के रूप में ये सेक्रेटरी पोस्ट जो है उन्होंने बनाई है, ये इसको देखेंगे। परफेक्ट है। तो यहाँ पे बेसिकली आपने देखा कि जो प्रोविजंस चेंज किए गए हैं उनके जो इंटेंशंस थे वो तो ठीक थे, जैसे क्या कहा भाई अगर आप पेटेंट फाइल करना चाहते हो तो फास्ट ट्रैक कर देंगे प्रोसेस, या फिर जो हमारे आयुष प्रैक्टिशनर्स हैं अब वो हमेशा कुछ ना कुछ जो है बायोलॉजिकल रिसोर्सेज से कुछ ना कुछ करते रहते हैं, तो वो हर बार एक मतलब इंफॉर्मेशन स्टेट बोर्ड को कैसे दें, या फिर कुछ रिसर्च वगैरह को बढ़ावा देने के लिए फॉरेन इन्वेस्टमेंट को अलाउ कर दिया गया है। तो हमने क्या किया, एक अच्छी इंटेंशंस यहाँ पे रखी थी। तो इससे होगा क्या, जो हमारा इंडियन मेडिसिन सिस्टम है उसको एक बूस्ट मिलेगा, राइट है। रेगुलेशंस का एक जो पहाड़ था वो कम कर दिया गया है। साथ में देखो मेडिसिनल प्लांट्स के कल्टीवेशन को जो है प्रमोट किया जाएगा। देखो जो बेसिकली वाइल्ड प्लांट्स होते थे अब उन पे हम निर्भर कम रहेंगे, जो भी हमें लगता है कि प्लांट हमारे यूज़ का है उसको हम कल्टीवेट कर सकते हैं, उसकी हम खेती कर सकते हैं। परफेक्ट है। देन इसके अलावा देखो क्या है, जो हमारी अथॉरिटी है उसका भी एक्सपेंशन किया गया है, एक नई पोस्ट इसमें ऐड कर दी गई है। देन आप देखोगे एक बेसिकली कंडेंसिव बिजनेस एनवायरनमेंट बनाया गया है। तो अब आप देखो आपने बेसिकली जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है उसको फैसिलिटेट किया है, तो ये बिजनेस के लिए बेहतर रहेगा, है ना। And then fast tracking research and investment कर दिया है, तो ultimately ease of doing business इससे आता है, मोर रिसर्च होगी, मोर प्रोडक्ट्स निकल कर आएंगे, आप अपनी बायोलॉजिकल रिसोर्सेज का ज़्यादा क्या है यूज़ कर पाएंगे ह्यूमैनिटी के लिए। तो जो अप्रोच थी बिल के लाने की वो एक्चुअली काफ़ी अच्छी थी, बट कुछ एक्सपर्ट्स का कहना ये है कि कुछ लूप होल्स भी यहाँ पर हैं, तो कुछ क्रिटिसिज्म हो रहा है, देखते हैं किन मुद्दों पे हो रहा है। पहला तो है रिस्क ऑफ बायो पायरेसी। तो कुछ एक्सपर्ट्स का कहना यह है कि आपने जो बेसिकली काफ़ी ज़्यादा लिबरल अप्रोच रख दी है, है ना, उसकी वजह से जो बायोपायरेसी है इसको बढ़ावा मिल सकता है। नाउ व्हाट इज बायोपायरेसी, ये पता होना चाहिए। तो यहाँ पे देखो बायोपायरेसी क्या होता है कि जो हमारे बायोलॉजिकल रिसोर्सेज हैं उनका आप अनऑथोराइज्ड कमर्शियल एक्सप्लॉयटेशन करते हो, ठीक है।
आपने किसी भी अथॉरिटी से कोई लाइसेंस नहीं लिया है, आपको कानूनी रूप से कोई वैसा हक नहीं था, बट हमारे जो बायोलॉजिकल रिसोर्सेज हैं उनका आप जो एक इलीगल यूटिलाइजेशन कर रहे हो, या फिर क्या कर रहे हो आप जो ट्रेडिशनल नॉलेज है उसका यूज इस तरीके से कर रहे हो जो बिलोंग करती थी एक लोकल कम्युनिटी से, एंड उस लोकल कम्युनिटी से ना आपने पूछा है ना जो फायदा आया है वो उनको दिया है। It's biopiracy. पायरेसी क्या होता है? किसी दूसरे की चीज को जब आप इलीगली यूज करते हो, है ना, वो बिलोंग किसी और से करती है but you are getting the benefits, right. और जब इसमें बायो वर्ड लग जाएगा यानी कि आप बायोलॉजिकल रिसोर्सेज की पायरेसी की बात यहाँ पे कर रहे हो। तो एक्सपर्ट्स का कहना ये है बेसिकली कि, अ, जो आपने ये बेसिकली प्रैक्टिशनर्स को कुछ छूट दे दी है, अ, जो आपने फॉरेन फॉरेन जो इन्वेस्टमेंट है उसको छूट दे दी है, कुछ मेडिसिनल प्लांट्स को लेकर आपने जो प्रोविजंस रखे हैं, तो बायोपायरेसी का खतरा यहाँ पे बढ़ता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो जो आयुष, अ, कंपनीज हैं उनको आपने जो एग्जेम्पशन दिया है कि भाई आपने कुछ प्लांट्स को यूज करके अगर मेडिसिन वगैरह बनानी है तो ठीक है, हर बार आपको इन्फॉर्म करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये ना उत-, 2018 का उत्तराखंड हाई कोर्ट का एक डिसीजन आया था, दरअसल उसके अगेंस्ट जाता है। कैसे? अ, उत्तराखंड हाई कोर्ट ने 2018 में ये कहा था कोई भी कंपनी हो, अ, चाहे वो बेसिकली आपकी प्राइवेट हो या फिर पब्लिक हो, है ना, अ, फॉरेन हो या फिर इंडियन हो, कोई भी कंपनी जो है उसको एक प्रायर जो है एक्सेस और एक कंसेंट लेना पड़ेगा अगर वो जो है अपने यहाँ की बायोलॉजिकल रिसोर्सेज को यूज़ करना चाहते हैं, एंड उनसे जो बेनिफिट्स आपको मिले हैं उनकी शेयरिंग भी आपको करनी पड़ेगी। परफेक्ट है। इसके अलावा आप देखोगे जो पीनल प्रोविजंस का बेसिकली डाइल्यूशन यहाँ पे किया गया है, सजा को कम किया जा रहा है, क्रिमिनल से सिविल ऑफेंसेस में जो है बदला जा रहा है, इसको लेकर भी सवाल खड़े हो रहे हैं कि फिर इसके बाद जो लोग, अ, को हम डिटरेंट करते थे इलीगल एक्टिविटीज ना करने के लिए, वो खत्म हो जाएगा। परफेक्ट है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं यहाँ पे, इनको जो है आप थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो आई होप ये जो हमारा अमेंडमेंट बिल था इसको लेकर क्या-क्या इश्यूज सामने निकल कर आ रहे हैं ये अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा, ठीक है। चलिए move on to the next topic, ethanol blending. तो देखो हाल ही में ऑब्जर्व किया गया है कि जब हमने काफ़ी डाइवर्सिफाइड सोर्सेज को यूज़ करना शुरू कर दिया है एथेनॉल बनाने के लिए, तो हमारे है ना पिछले 5 सालों में जो पेट्रोल के अंदर एथेनॉल की एक मिक्सिंग थी, एक ब्लेंडिंग थी, उसमें अच्छा खासा इजाफा देखने को मिला है।
ये एथेनॉल ब्लेंडिंग है क्या? तो इसके लिए सबसे पहले तो जानो एथेनॉल होता क्या है। तो एथेनॉल कह लीजिए, एथाइल अल्कोहल कह लीजिए, एक बायोफ्यूल होता है, एक जैव ईंधन है। और नेचुरली आप इसको जो शुगर होती है उसका फर्मेंटेशन करके, या फिर हिंदी में बेसिकली किण्वन बोलते हैं, ठीक है, शुगर या जो स्टार्च है उसका फर्मेंटेशन करके, किण्वन करके जो है बना सकते हैं। ज़्यादातर ये जो बेसिकली शुगर है ये आप कहाँ से एक्सट्रैक्ट करते हैं? शुगर केन जो होता है, या फिर जो बेसिकली फूड के लिए यूज़ होने वाले कुछ प्रोडक्ट्स हैं जैसे मक्का है, राइट है, उनसे भी आप जो है इस बायोफ्यूल को बना सकते हो। जिस भी प्रोडक्ट के अंदर स्टार्च काफ़ी मात्रा में है वहाँ से जो है एथेनॉल को बनाया जा सकता है। अब ये जो एथेनॉल है it's a kind of fuel, ये एक ईंधन है, तो उसके मल्टीपल यूज़ भी हैं। सबसे पहला तो यूज़ यही है कि ट्रांसपोर्ट में आप इसको यूज़ कर सकते हो। देखो अभी हमारे यहाँ पे ऐसे इंजन तो बने नहीं है जो प्योर एथेनॉल पे चल जाएँ, बट एथेनॉल ना बहुत अच्छे तरीके से पेट्रोल के साथ ब्लेंड हो जाता है, बहुत ज़्यादा इंजन में आपको चेंज नहीं करना पड़ता, एंड then आप इसको जो है एज अ फ्यूल यूज़ कर सकते हो अपने ट्रांसपोर्टिंग व्हीकल्स में। परफेक्ट है। तो पहला तो क्या हो गया कि आप इसको फ्यूल फॉर व्हीकल्स के रूप में यूज़ कर सकते हो। फिर जो परफ्यूम होते हैं, पेंट होता है, वार्निश होती है, उसके सॉल्वेंट के रूप में भी इसका यूज़ किया जा सकता है। अल्कोहलिक ड्रिंक्स जो होते हैं वहाँ पे इसको यूज़ किया जा सकता है। एंड इसके अलावा फूड को प्रिजर्व करने के लिए भी इसका यूज़ किया जा सकता है, ठीक है। एसिड्स वगैरह जो है बनाने में इसको यूज़ किया जा सकता है, एथेनॉइक एसिड इससे बनता है। तो ये तो समझ में आ गया, ethanol is a very good product, ठीक है। अब यहाँ पे देखो इंडिया ने एक अपना 2023 में एथेनॉल ब्लेंडेड जो है programme, ethanol blended programme start किया। 20% का टारगेट इसमें रखा, यानी कि भाई हम क्या करेंगे, जो हमारा पेट्रोल है उसके अंदर 20% एथेनॉल को ब्लेंड करेंगे। इससे क्या होगा, हमारा देश जो क्रूड ऑयल के इम्पोर्ट पे निर्भर है, मान लीजिए उसको अभी क्या है 100 यूनिट जो पेट्रोल है, है ना, उसको मान लीजिए इंपोर्ट करना पड़ता है क्रूड ऑयल, है ना, तो क्रूड ऑयल को फिर रिफाइन करते बनता है, बट 100 यूनिट मान लेते हैं। मान लीजिए अगर इसमें आप जो 20 यूनिट है ये आप एथेनॉल यूज करते हो, तो अब आपको कितना इंपोर्ट करना पड़ेगा, ओनली 80 यूनिट। तो इससे फायदा क्या होगा, पहली बात तो जो आपका फॉरेक्स रिजर्व है, राइट है, जो आपका फॉरेक्स रिजर्व है वो बचेगा, इंपोर्ट पर जो आपकी डिपेंडेंसी है वो भी बचेगी, राइट है, कम होगी मतलब कि। एंड इसके अलावा पेट्रोल जो कि एक फॉसिल फ्यूल है, है ना, जिसकी वजह से आपकी जो है कार्बन डाइऑक्साइड वगैरह गैसेस रिलीज होती हैं, तो वो नहीं होगा तो क्लाइमेट फ्रेंडली भी है, परफेक्ट है। तो यहाँ पे देखो पहले क्या किया जाता था, जो शुगर मिल है, है ना, जहाँ पे चीनी बनती है, उनसे जो मोलासेस एक बाय प्रोडक्ट के रूप में बचते थे उनका यूज करके एथेनॉल बनाया जाता था। लेकिन बाद में क्या है, डाइवर्सिफाई किया हमने सोर्सेस को। हमने कहा जो शुगर के जूस है, राइस है, कुछ ग्रेन्स है जो डैमेज हो गए हैं, मेज है, जवार है, मिलेट्स हैं, ठीक है, इनका यूज करके भी क्या है हम एथेनॉल बना सकते हैं। परफेक्ट है। ये चीज ध्यान रखिएगा, मोलासेस से जो यील्ड निकलता है, एथेनॉल जितना ज़्यादा आउटपुट आता है उससे कहीं बेहतर आता है अगर आप दूसरे सोर्सेस को यूज़ करते हो, जैसे कि आप ये मक्का वगैरह यूज़ करते हो, ठीक है। तो अगर आप ग्रेन वगैरह यूज़ करते हो तो आपको ज़्यादा ही अच्छा यील्ड मिलता है। लेकिन प्रॉब्लम भी है, देखो जो आपकी मक्का है, जो आपके ग्रेन्स हैं, राइस है, ये फूड प्रोडक्ट्स हैं। तो भारत जैसे देश में जहाँ फूड इनसिक्योरिटी ऑलरेडी काफ़ी देखने को मिलती है, अगर फूड प्रोडक्ट्स को फ्यूल बनाने में यूज़ कर दिया जाएगा तो शायद ये फूड इनसिक्योरिटी और ज़्यादा सीवियर भी हो सकती है। There are some challenges also, right. चलो अब एक बेसिक इंट्रोडक्शन देखते हैं। अभी देखा जाए तो भारत पांचवा लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है एथेनॉल का, ठीक है। और एवरेज देखा जाए तो 2022 में ही 10% ब्लेंड करने वाला टारगेट हम अचीव कर चुके थे। और इसीलिए अब हमने क्या कहा है, हम 2030 में नहीं बल्कि 2025 में ही 20% का टारगेट जो है अचीव करेंगे, ठीक है। इस प्रोग्राम को 2003 में जो ministry of petroleum and natural gas है उसके द्वारा जो है लॉन्च किया गया था। अ, पहले कुछ, अ, कम स्टेट एंड यूटी में लॉन्च किया गया था और बाद में बोला गया कि जम्मू कश्मीर, अंडमान निकोबार को छोड़कर पूरी कंट्री में जो है इसको लॉन्च करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली फिर जम्मू कश्मीर में भी लॉन्च हो गया था, सिर्फ अंडमान निकोबार आइलैंड और जो लक्षद्वीप आइलैंड है इसको छोड़ के अप्रैल 2019 से ये पूरे भारत देश में लागू हो गया था, ठीक है। इससे क्या होगा, अ, पेट्रोल की तुलना में ये सस्ता पड़ता है, चीपर है, और क्रूड ऑयल का जो इम्पोर्ट है वो कम हो जाएगा, हमें हमारी एनर्जी सिक्योरिटी मिलेगी, हम किसी पर निर्भर नहीं हैं अपने फ्यूल की ज़रूरतों के लिए। ग्रीन जो बेसिकली हम इकोनॉमी की बात करते हैं वो हमें यहाँ पे अचीव हो पाएगी, एंड जो फार्मर्स हैं वो भी एनर्जी की इकोनॉमी में पार्टिसिपेट कर पाएँगे। अ, फार्मर्स कल को कल्टीवेट कर सकते हैं उन फसलों का जिनको बाद में आप जो है एथेनॉल बनाने में यूज कर सकते हो, ठीक है। गवर्नमेंट के द्वारा क्या मेजर्स लिए गए हैं, तो सरकार ने जो नेशनल पॉलिसी ऑन बायोफ्यूल्स था उसमें अमेंडमेंट किया था और अलाउ किया था कि अलग-अलग तरह का जो फीड स्टॉक है उसको आप एथेनॉल में यूज बनाने के लिए कर सकते हो। परफेक्ट है। इसके अलावा सरकार कह रही है कि भाई हम क्या करेंगे, जो इंजन्स हैं उनमें भी बदलाव लाएँगे, तो ऑटोमोबाइल जो कंपनीज हैं उनको भी इस तरह के गाइडलाइंस यहाँ पे दिए गए हैं। और साथ में जो एनवायरमेंटल क्लियरेंस एक प्रोसेस होता है, सरकार ने कहा है कि हम उसको भी सिंप्लीफाई करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसमें जो है जुड़ चुके।
Okay, this is clear. Now what is ethanol blending, समझ में आ गया है हम क्या कर रहे हैं, पेट्रोल के साथ जो है एथेनॉल को मिक्स कर रहे हैं, ब्लेंड कर रहे हैं, ठीक है। अब देखो एथेनॉल का जो फॉर्मूला है वो आपका बेसिकली ये होता है C two H five O H. तो इसमें ना आपका ऑक्सीजन भी है, परफेक्ट है। ऑक्सीजन होने की वजह से जो इंजन के अंदर कंबक्शन होता है वो ज़्यादा बेहतर तरीके से हो पाता है, और जितना ज़्यादा बेहतर दहन होता है फ्यूल का उतना कम एमिशन होता है, ठीक है, उतना कम एमिशन होता है। तो एथेनॉल यूज करने की वजह से क्या है, आपका जो पेट्रोल है वो मोर प्रोडक्टिवली यूज हो पाता है, जो एमिशन है वो यहाँ पे कम देखने को मिलता है, ठीक है। अब देखो आप क्या कर रहे हो, प्लांट्स को यूज करके एथेनॉल बना रहे हो। प्लांट्स बेसिकली सन की एनर्जी का यूज करते हैं, तो it's a renewable energy source also. Perfect है, इसको ध्यान रखना। अब देखो 2020 से लेकर 2025 के लिए सरकार ने एक रोड मैप रखा है। कुछ पॉइंट्स याद रखने की कोशिश करना, कई बार मींस आंसर राइटिंग में भी काम आ जाते हैं और कई बार प्रीलिम्स में भी आपको डायरेक्टली इनडायरेक्टली क्वेश्चन सॉल्व करने में ही हेल्प करते हैं, राइट। तो सबसे पहले तो देखो क्या कहा गया है कि जो हमारी, अ, एथेनॉल प्रोडक्शन की कैपेसिटी है हम उसको पेन इंडिया पे 700 करोड़ लीटर से बढ़ाकर 1500 करोड़ लीटर तक लेकर जाएँगे, ठीक है। अ, अप्रैल 2022 में ई टेन हमारा जो प्रोग्राम था वो तो रोल आउट किया था। 2023 में हम ई ट्वेंटी पर आ गए हैं, यानी कि ट्वेंटी परसेंट प्लान करेंगे, ठीक है। अ, व्हीकल्स का जो इंजन है उसका जो है बेसिकली हम ट्यून इन कर रहे हैं विद ई ट्वेंटी के साथ, है ना। साथ में नाउ ध्यान से सुनना, साथ में सरकार कह रही है एथेनॉल के प्रोडक्शन के लिए उन फसलों का यूज कीजिए जो लेस वाटर इंटेंसिव हैं, यानी कि जो आपके क्रॉप्स कम पानी की खपत लेते हैं उनको उगाइए एथेनॉल बनाने के लिए, तो ताकि जो वाटर की कमी से, अ, भारत जूझ रहा है उसका भी एक जो है यहाँ पे मिले। एंड साथ में एक ऐसी टेक्नोलॉजी प्रमोट की जा रही है कि जो नॉन फूड फीड स्टॉक है, यानी कि जो गैर खाद्य वाली चीजें हैं उनका यूज करके ज्यादा से ज्यादा एथेनॉल का यील्ड जो है हासिल किया जा सके। परफेक्ट है, समझ में आ गया, आसान था। अगर नहीं समझ में आया एक बार फिर से सुन लेना, समझ में आ जाएगा, ठीक है। चलो मूव करते हैं थर्ड टॉपिक पे, रेडियो कॉलर्स। तो मैंने आपको अभी बताया कि जो वाइल्ड, अ, बेसिकली ऑफिशियल्स हैं, वाइल्ड लाइफ ऑफिशियल्स हैं मध्य प्रदेश के, उन्होंने ये कहा है कि भाई जो हमारे टेन फ्री रेंजिंग चीताज हैं कूनो नेशनल पार्क के अंदर, अ, उनको हमने जो रेडियो कॉलर्स बेसिकली लगाए हुए हैं उनको रिमूव कर देते हैं, क्योंकि देखो वहाँ पे चीता की डेथ ऑलरेडी हो चुकी है। तो हम रेडियो कॉलर्स को यूज़ क्यों करते हैं? देखो radio collars is like a GPS. आपके फ़ोन में जो जीपीएस होता है, कई बार होता है ना आपको लेट हो गया है, आप कहीं जा रहे हैं, तो आप अपनी लोकेशन शेयर कर देते हैं अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ, तो आपके स्मार्टफोन जहाँ जहाँ आपके साथ जाएगा वो सेम लोकेशन जो है आपकी फैमिली के साथ शेयर हो जाती है, राइट। तो उनको पता रहता है कि लाइक वेयर you are, है ना, राइट नाउ।
सेम तरीके से जब हमने चीता को रिलोकेट किया है तो हमें ध्यान रखना पड़ रहा है कि वो कहाँ जा रहे हैं, किस तरह से अपनी एक रेंज डेवलप कर रहे हैं। तो उस चीज़ के लिए क्या है, हमने रेडियो कॉलर्स जो है चीताज के साथ लगाए थे, ठीक है। इनमें सैटेलाइट ट्रांसमीटर्स लगे होते हैं और इसकी वजह से जो है एक सैटेलाइट कॉलर आईडी की हेल्प से जो है हम क्लोजली ट्रैक कर पाते हैं चीता के मूवमेंट को, या अगर उनकी डेथ वगैरह हो गई है तो हमें पता चल जाता है। परफेक्ट है। अब इसके अलावा जो आपकी स्मार्ट वॉच होती है, किस तरीके से आपका ब्लड प्रेशर, आपका ऑक्सीजन लेवल, आपका हार्ट बीट, ये सारी चीज़ें बता देती है। इन रेडियो कॉलर्स की मदद से भी एक्चुअली चीता की जो हेल्थ है उसके बारे में हमें आइडिया मिलता है, राइट। लेकिन अब कौन से ऐसे रीजंस हैं जो कहा जा रहा है कि भाई रेडियो कॉलर्स को आप रिमूव कीजिए? तो यहाँ पे देखिए माना जाता है कि इन रेडियो कॉलर्स की वजह से चीता को हो रहा है इन्फेक्शन मे बी, एंड इस इन्फेक्शन की वजह से हो रही है उनकी डेथ। देखो चीता का जो बेसिकली स्किन का फर होता है वो कंपैरेटिवली जो दूसरे बिग कैट्स हैं थोड़ा थिक होता है। मॉनसून का ये समय चल रहा है, आपको पता है कि ह्यूमिडिटी जो है आपके एटमॉस्फेयर के अंदर है, तो इस ह्यूमिडिटी की वजह से, मॉइस्चर की वजह से हो सकता है कि ये जो रेडियो कॉलर जो उनकी नेक में फिट है यहाँ पे उनको ईचिंग होती हो और वो अपनी स्किन को ज़्यादा बेसिकली स्क्रैच करते हो। स्किन स्क्रैच करने की वजह से एक टाइम के बाद क्या है, पील ऑफ होने लगती है। जब स्किन पील ऑफ हो जाती है तो वहाँ पे घाव बन जाते हैं, एंड then जो बेसिकली इन्फेक्टियस डिजीज को कम्युनिकेट करने वाले इंसेक्ट्स हैं, मक्खी वगैरह जो है, वो जब उस घाव पे बैठते हैं तो वो ज़्यादा से ज़्यादा इन्फेक्शन बेसिकली डेंजर में चले जाते हैं। तो ये एक रीज़न हो सकता है, ठीक है। इसके अलावा वेट मेट नाम का एक इफेक्ट आता है, ध्यान से सुनो, वेट मेट नाम का इफेक्ट। देखो जो चीता होते हैं उनके ऊपर मैंने बताया विंटर कोट ग्रो करता है, यानी कि थिक फर है, ठीक है। अगर आप देखोगे जो टाइगर लेपर्ड है उनके कंपैरिजन में ज़्यादा थिक होता है। अब ये ज़्यादा मॉइस्चर को भी गेन कर लेता है, ठीक है, और इसको ड्राई होने में भी क्या है, टाइम लगता है। अब देखो गाइडलाइन ये दी गई थी एनिमल्स पे जब आप कॉलर्स यूज करोगे तो ये उनके वेट का थ्री परसेंट होना चाहिए, ठीक है। लेकिन चीता जैसा जानवर जो बहुत तेज गति से है ना भागता है, दौड़ लगाता है, तो जब वो एक्टिव है, जब वो तेज गति से भाग रहा है, तो जो वो कॉलर का वेट है वो ज़्यादा हो जाता है, ठीक है, वो ज़्यादा फील होता है। तो यहाँ पे देखो ये जो एनिमल एथलेटिसिज्म है, ठीक है, एथलेटिसिज्म, इसकी वजह से होता क्या है कि जो कॉलर का वेट है वो लॉयन को जहाँ पाँच गुना ज़्यादा फील होता है, चीता को वो आठ गुना ज़्यादा फील होता है। तो उनके ऊपर वेट है, यानी कि अगर मान लीजिए जो सात ग्राम का है ना, मान लीजिए कोई रेडियो कॉलर है तो अगर एक तो उनका जो वेट कॉट है यानी कि जो उनका फर है वो भी गीला हो गया, उसका एक वेट है, उसके साथ जो वो तेज गति से दौड़ लगाएगा तो ये करीब 400 ग्राम का, सॉरी 400 ग्राम का अगर कॉलर है, माफ कीजिएगा, तो उनको सात किलो का फील होता है, ठीक है। तो ये जो रीजन है माना जा रहा है कि ये जो रेडियो कॉलर है हमें रिमूव करने चाहिए क्योंकि हो सकता है डेथ को कॉज कर रहे हो। समझ में आ गया? ठीक है, आगे बढ़े, चलो अब छोटे छोटे टॉपिक्स हैं उनको देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा लैंडस्लाइड। तो अभी आपको पता है कि देखो रिसेंटली क्या है, आपका जो महाराष्ट्र है, है ना, वहाँ पे रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट, ठीक है, लैंडस्लाइड देखा गया। तो लैंडस्लाइड होता क्या है? Actually it's a mass destruction या mass wasting is very right technical word. ये तो एक मास वेस्टिंग है, जब आपका लार्ज मास जो है रॉक्स का, है ना, आपका जो बेड रॉक्स है वो फिसल कर नीचे आ जाता है, दैट इज लैंडस्लाइडिंग, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि किस तरीके से ये टूट कर चीजें नीचे आ रही हैं अलग-अलग तरीके से। तो लैंडस्लाइड मतलब क्या है? Basically rapid sliding of rock beds, perfect है। यानी कि एक मूवमेंट हो रहा है जो रॉक या डेब्रिस या फिर अर्थ का डाउन टू द स्लोप, ठीक है। United Nation International Strategy for Disaster Reduction का कहना यह है कि लैंडस्लाइड दरअसल तीसरे नंबर पर आते हैं अगर हम नेचुरल डिजास्टर्स की वजह से होने वाली डेथ का एक डाटा देखें तो, यानी कि नेचुरल डिजास्टर की वजह से जो भी डेथ होती है उसमें लैंडस्लाइड्स थर्ड नंबर पर स्टैंड करते हैं, राइट है। अब देखो लैंडस्लाइड के बारे में तो हमने पहले भी पढ़ा था और ये जो बेसिकली एक मास वेस्टेज देखने को मिलता है ये तो यू ऑलरेडी नो। अब ना लैंडस्लाइड्स के कुछ क्लासिफिकेशन होते हैं, now this is the part of geography, पर इसको कवर कर लेते हैं, वो क्लासिफिकेशन समझते हैं। एक्चुअली फाइव टाइप में जो है हम इसको डिवाइड कर सकते हैं। एक आपका होता है फॉल। फॉल का मतलब एक रैपिड मूवमेंट हो जा रहा है रॉक्स का, वो डिटैच हो जा रहे हैं और उनमें फ्रैक्चर दिखने को मिल रहा है, एंड देन उसके बाद क्या है, फॉल हो जा रहा है। जैसे यहाँ पे देखिए, आप देख पा रहे हो यहाँ पे रॉक्स जो है एक तरीके से टूटे हैं एंड अचानक से नीचे गिरे हैं, ये जो है एक लैंडस्लाइड आपको देखने के लिए मिलेगा। दूसरा है टोपल। टोपल में क्या है, जो मास टूटा है, जो डेब्रिस है, वो क्या है, रोटेशन होता हुआ जो है आपको नीचे देखने के लिए मिलेगा। ये देखिए जैसे ये आपको टोपल देखने को मिलेगा, ये कुछ ऐसे आपके ब्लॉक्स टूटे हैं एंड इस तरीके से रोटेट होते हुए ये कुछ इस तरीके से नीचे देखने के लिए आपको मिलेंगे, ठीक है। एक होता है स्लाइड्स। तो यहाँ पे आप देखोगे कि जो डाउन स्लोप मूवमेंट हो रहा है मटेरियल का स्लिप सरफेस पे, जैसे यहाँ पे स्लाइड्स देखिए तो आप देखोगे किस तरीके से स्लाइड कर जा रहा है, है ना। यहाँ पे एक ये मान लीजिए पीस था, ये स्लाइड कर गया, ठीक है। अलग अलग टाइप है, उतना डिटेल में नहीं जाना है, जस्ट ध्यान रखिए।
देन फोर्थ आता है आपका लिटरल स्प्रेड, ठीक है। तो लिटरल स्प्रेड क्या है, जैसे यहाँ पे देखो ये इस तरीके से एक बहुत ही आपका क्या है, बहुत हल्का सा स्लोप है, स्टीप स्लोप यहाँ पे नहीं है, उस हल्के से स्लोप पे ऐसे फैल गया है जो आपका डिब्रिस था, है ना। तो आप देखोगे कि लेटरल मूवमेंट जब आप देखते हो एक बहुत ही जेंटल स्लोप पे, तो वहाँ पे बेसिकली क्या है आपका लेटरल स्प्रेड देखने को मिलता है। एंड देन फिफ्थ होता है फ्लो। तो फ्लो तो आपको पता ही, जैसे पानी का एक बहाव होता है, सिमिलर मैनर में जो आपके रॉक सॉइल्स होते हैं वो स्लोप एक फ्लूइड लाइक मैनर में जो है स्लाइड करते हैं, तो वो आपका फ्लो होता है, ठीक है। तो ये आप यहाँ पे बड़े आराम से देख सकते हो, परफेक्ट है। तो ये देखिए जैसे यहाँ पे पानी का जैसे बहाव होता है इस तरीके से दिखाया हुआ है, ठीक है। एक स्लोप डिफॉर्मेशन भी होता है, उसको भी देख लीजिएगा। मेजरली फाइव कैटेगरी, फाइव क्लासिफिकेशंस होते हैं। ये ज्योग्राफी का एक पार्ट है। इस तरह के क्वेश्चंस पूछे हैं, जैसे उन्होंने रिवर के बारे में एक बार पूछा था, ठीक है, रिवर वैली कब बनाती है और बेसिकली, अ, कहाँ पे वो शार्प एक मूव लेती है, तो इस तरह के क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। लैंडस्लाइड के बेसिकली रीजंस क्या है, कॉजेज क्या है, क्यों होता है। तो नेचुरल पहले कॉजेस की बात करते हैं, जियोलॉजी। मान लीजिए कहीं का बहुत स्टीप जो है एक आपको देखने को मिल रहा है, है ना, स्लोप, या फिर मतलब फ्रजाइल सा जो है वहाँ का रॉक है, तो आपको लैंडस्लाइड देखने के लिए मिल जाएगा। मॉर्फोलॉजी, जिस तरह के बेसिकली उसकी शेप है, जिस तरह का उसका एक आकार है, ये भी एक रीजन होता है, ठीक है। वेदर एंड क्लाइमेट, तेज बारिश, बदलता हुआ क्लाइमेट, ये सब डिस्टेबलाइज कर सकता है रॉक्स को, तब हो सकता है। एंड देन वॉल्केनिक एक्टिविटी, ज्वालामुखी अगर फटेगा तो उसकी वजह से तो चीजें हो ही सकती हैं, राइट। देन कुछ ह्यूमन कॉजेस होते हैं, यानी कि एंथ्रोपोजेनिक कॉजेस होते हैं। डिफॉरेस्टेशन, आपको पता है कि जो, अ, आपके ट्री की रूट्स होती हैं वो आपके सॉइल को बांध के रखती हैं। अगर पेड़ कटेंगे तो कटाव होगा, कटाव होगा तो जो आपके सॉइल है वो लूज होके नीचे आएगी। कंस्ट्रक्शन, एग्जाकेशन, माइनिंग अगर आप कर रहे हो, बिग कंस्ट्रक्शन चल रहा है तो जो है आपका लैंड डिस्टेबलाइज हो जाता है। Irrigation and the drainage, heavy water है, सिंचाई की वजह से धीरे धीरे क्या है वो इरोजन करेगा, कटाव करेगा, वेदरिंग होगी, एंड देन जो है वहाँ का पूरा का पूरा आपको देखने को मिलेगा। Same for the mining and all, ठीक है। ये कुछ एक्टिविटीज हैं जिनकी वजह से लैंडस्लाइड हो सकता है। अब देखो इंडिया का एक लैंडस्लाइड एटलस 2023, इसका कुछ डाटा देख लेते हैं। सबसे पहले बात तो ये बताया गया कि दुनिया उन टॉप के फोर कंट्री में से एक है जहाँ पर लैंडस्लाइड का हाईएस्ट रिस्क है, ठीक है। अप्रोक्सीमेटली हमारा 12.6% जो लैंड का एरिया है, अगर हम स्नो कवर एरिया को एक्सक्लूड कर दें तो वो दरअसल लैंडस्लाइड हजार्ड में में शामिल है, ठीक है। इसको लेकर आप कह सकते हैं ससेप्टेबल है। परफेक्ट है। यहाँ पे बताया गया भारत में मानसून के सीजन में सबसे ज़्यादा लैंडस्लाइड्स देखने को मिलते हैं, क्योंकि पूरे साल की जो बारिश है वो भारत को चंद महीनों में मिल जाती है। ये जो हैवी रेन है ये फिर लैंडस्लाइड का रीज़न बनती है, क्योंकि वेदरिंग, इरोजन, ठीक है, ये सब कुछ यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। बताया गया है कि जो आपके वेस्टर्न घाट्स हैं और जो आपके हिमालयाज हैं वो ज़्यादा ससेप्टेबल है इस मास मूवमेंट के, क्योंकि हिली टोपोग्राफी वहाँ की है, आपको चोटी वहाँ पे जो है माउंटेन्स आपको वहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगे। This is clear. अब कॉजेस क्लियर हो गए हैं तो हम इसको लेकर मिटिगेशन कैसे कर सकते हैं वो भी देख लेते हैं। कुछ आपके स्ट्रक्चरल मेजर्स होते हैं, यानी कि आप कुछ ऐसा फिजिकल स्ट्रक्चर बना दो जो इस चीज़ को थोड़ा थाम के रखे। जैसे रिटेनिंग वॉल्स आप बना सकते हो, इस तरह की दीवारें बना दो कि जो एक डिस्टेबलाइजेशन वहाँ का हो रहा है उसको प्रिवेंट किया जा सके। आप कुछ स्लोप इन्फो रीइंफोर्समेंट कर सकते हो, जहाँ पे कटाव हो रहा है, इरोजन हो रहा है, वहाँ पे कुछ सोइल नीलिंग टेक्निक के द्वारा या फिर जो आपकी जियोटेक कुछ टेक्निक्स होती हैं उनके द्वारा क्या है, क्या कर दो, स्लोप को रीइंफोर्स कर दो, ठीक है। ड्रेनेज सिस्टम जो आपके हैं उनको बेहतर तरीके से जो है आप मैनेज करें, ठीक है, ताकि जो वाटर का फ्लो है वो प्रॉपर तरीके से हो पाए। टेरेसिंग वगैरह कर सकते हैं आप, इस तरीके से जो है बेसिकली एक ढांचा बना सकते हैं ताकि इस तरीके से अगर एक फ्लो बना रहेगा, सडन स्लोप पे एक मूवमेंट देखने के लिए नहीं मिलेगा। ये कुछ स्ट्रक्चरल चेंजेस आप कर सकते हो। देन कुछ नॉन स्ट्रक्चरल मेजर्स होते हैं, अर्ली वार्निंग सिस्टम होना चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को पहले आगाह किया जा सके, राइट है। देन बताया गया कि लैंड यूज प्लानिंग और जोनिंग आपको करनी है कि लैंड कहाँ का कैसा है, उसकी कितनी कैपेसिटी है, उसको लेकर क्या है पहले से आप प्लानिंग करके रखो। वेजिटेशन मैनेजमेंट करो, ज़्यादा से ज़्यादा आपका क्या है जो वेजिटेशंस है उनको आपको सिक्योर करके रखना है। पब्लिक अवेयरनेस होना चाहिए और जो स्लोप्स हैं उनकी आप रेगुलरली मॉनिटरिंग करते रहो। जो भी स्लोप लगता है कि थोड़ी सी भी ज़्यादा ससेप्टेबल है, एक हज़ार्ड वहाँ पे नज़र आता है, तो आपको क्या है फिर उसके अकॉर्डिंगली कदम उठाने की ज़रूरत है। नाउ ये जो मैप है इसको थोड़ा सा ध्यान से देखिए, जो भी डार्क कलर का एरिया है वो दिखाता है कि हाईली जो अफेक्टेड एरियाज हैं लैंडस्लाइड के। देन डार्क ग्रीन से लाइट ग्रीन पे आ जाएंगे तो मॉडरेटली अफेक्टेड है, लाइट ग्रीन पे जो मार्जिनली अफेक्टेड है। तो आप देख पा रहे होंगे वेस्टर्न घाट वाला आपका एरिया एंड जो आपके हिमालयाज हैं, ठीक है, ये ज़्यादा बेसिकली खतरे में है। परफेक्ट है, इसको थोड़ा ध्यान रखिएगा। ओके, तो लैंडस्लाइड पढ़ लिया, अब फ्लैश फ्लड्स भी देख लेते हैं, ठीक है। तो आपदा प्रबंधन ये आपका जो टॉपिक है इसमें यही सब आपको पढ़ना होता है। फ्लैश फ्लड्स, तो अभी देखो लद्दाख के अंदर क्लाउड ब्रस्ट हुआ था जब एक बहुत ही रीजनल फिनोमिना देखा जाता है, एकदम से आउटपोर ऑफ वाटर हो जाता है। एक रीजन के अंदर अचानक से जो है बहुत हैवी, बहुत बहुत ज़्यादा हैवी बारिश जब हो जाती है, ऐसा लगता है किसी ने पानी आउटपोर कर दिया है सडनली, तो वो एक क्लाउड बर्स्ट का फिनोमिना होता है। कभी डिटेल में कवर करेंगे इन फ्यूचर। तो क्लाउड बर्स्ट की वजह से क्या हुआ, वहाँ पे फ्लैश फ्लड देखे गए और जिसकी वजह से प्रॉपर्टी का काफ़ी नुकसान वहाँ पे हुआ है। तो फ्लैश फ्लड्स होते क्या हैं? सडन अकरेंस जब पानी का होता है, यानी कि एक ऐसी बाढ़ जो अचानक से आ गई है, ठीक है, उसकी कोई वार्निंग हमारे पास नहीं थी और बेसिकली भारी बारिश होने के विद इन सिक्स आवर जो बाढ़ देखने के लिए मिलती है उसको हम फ्लैश फ्लड की कैटेगरी में डाल देते हैं। काफ़ी रैपिड होती है और जो बेसिकली इनोडेशन ऑफ वाटर होता है, जल का जो भराव होता है वो काफ़ी सडन यहाँ पे होता है, जिसकी वजह से काफ़ी सिग्निफिकेंट डैमेज हमें देखने के लिए मिलता है, ठीक है। अ, ये जो फ्लैश फ्लड्स हैं ये हमें वहाँ देखने के लिए ज़्यादा मिलते हैं जो रिवर्स हैं, अगर उनके बेसिकली, अ, जो आप देखोगे रिवर्स के चारों तरफ जो आपके स्टीप हैं वो काफ़ी नैरो है, उनके जो किनारे हैं आसपास के, या फिर उनका जो है एक तरीके से, अ, आप देखोगे इंट्रूजन हो चुका है वहाँ पे, तो रिवर का जो एक पूरा का पूरा, अ, हिस्सा होता है उस पे या तो आपने इंफ्रास्ट्रक्चर बना दिया है या फिर वहाँ पे कुछ डेवलपमेंटल एक्टिविटीज चल रही है। मतलब अगर रिवर में पानी ज़्यादा हो जाए तो उस नदी के पास अब वो स्पेस ही नहीं है कि उस पानी के प्रवाह को वो ले जाए, तो क्या होगा, आसपास फैल जाएगा एंड एकदम से फ्लैश फ्लड देखने के लिए मिलती है। यूजली आपको ये अर्बन एरियाज में देखने को मिलता है, खासकर जो स्मॉल रिवर्स के किनारों पे बसे हुए हैं। एंड इसके अलावा अगर आप देखोगे तो जो आपके बेसिकली कंक्रीट जहाँ पे ज़्यादा है, जो अर्बन सिटीज़ हैं जहाँ पे कंक्रीट ज़्यादा है, जहाँ पे मिट्टी पानी को सोख नहीं पाती, वहाँ पे भी फ्लैश फ्लड्स यूजली देखने को मिलते हैं। इसलिए एक अर्बन जो है फिनोमेना माना जाता है। कॉजेज क्या है? हैवी रेनफॉल, बहुत ज़्यादा बारिश हो गई, आप संभाल नहीं पा रहा है आपका जो स्ट्रक्चर है, तो फ्लैश फ्लड आ जाएगी। सैचुरेटेड सॉइल, पहले से ही सॉइल में इतना पानी है, इतनी नमी है कि और वाटर को एब्जॉर्ब नहीं कर पा रही है, राइट है। देन इसके बाद देखेंगे ड्रॉट की कंडीशन, यस, अगर पहले से ही काफ़ी सूखा था, ठीक है, तो मिट्टी ना बहुत ड्राई एंड हार्ड हो जाती है। जब इतनी ज़्यादा ड्राई एंड हार्ड सॉइल हो जाती है तब भी वो पानी को एब्जॉर्ब नहीं कर पाती है, इसकी वजह से भी फ्लैश फ्लड्स हो सकते हैं। Cloud burst, thunderstorm, melting snow या ग्लेशियर्स, अचानक से आपके ग्लेशियर्स वगैरह मेल्ट हो जाएं और डैम वगैरह का अगर फेलियर हो जाए, सीधी सी बात है अनकंट्रोल वाटर जब सडनली आ जाता है और आपका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको हैंडल नहीं कर पाता तो फ्लैश फ्लड्स देखने के लिए मिलते हैं, ठीक है। एंड ये सारे रीजंस कहीं ना कहीं इसी ओर इशारा करते हैं, ठीक है। अब फ्लैश फ्लड और इंडिया, ये थोड़ा सा एक एनालिसिस कर लेते हैं, कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स पता चलेंगे, आपके काम आएंगे।
तो देखो, अगर बात करें भारत की तो बांग्लादेश के बाद ये दुनिया में सबसे वर्स्ट जो है फ्लड अफेक्टेड कंट्री है और ग्लोबल डेथ जितनी भी फ्लड की वजह से होती है वन फिफ्थ वो भारत से है। तो यस, ये एक गंभीर समस्या है। फिर जो हमारे यंग हिमालयन माउंटेन है, ठीक है, वो ज़्यादा ससेप्टेबल है। यहाँ पे ग्लेशियर्स जो है मेल्ट हो रहे हैं तो ओवरफ्लो हो जाता है एंड बेसिकली क्या है, क्लाइमेट चेंज की वजह से ये ज़्यादा सीवियर होता जा रहा है, ठीक है। साइक्लोनिक स्टॉर्म वगैरह कोस्टल एरिया में देखने को मिलते हैं, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, आंध्र प्रदेश, तो फ्लैश फ्लड आ जाती है। एंड then इसके अलावा जो आपका वेस्टर्न घाट है, महाराष्ट्र, केरला, वहाँ पे भी आ जाती है अगर क्लाउड बर्स्ट वगैरह हो जाता है, ठीक है। इसको थोड़ा सा क्या है ध्यान रखिएगा। तो फ्लैश फ्लड और लैंडस्लाइड दो इंपॉर्टेंट टॉपिक जो आज हमने कवर किए हैं, ठीक है। चलिए मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट की ओर। तो आई होप चीज़ें समझ में आ रही है ना, तो वीडियो लाइक कर दीजिए एंड यस, इसको शेयर करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना है। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अगर ये क्लास पहुंचेगी तो sharing is caring, right. And please comment section में, कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा कि आपको ये क्लास कैसी लगी एंड लाइक आप अगर कुछ भी शेयर करना चाहते हैं मेरे साथ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक है हमारा डीप सी माइनिंग। तो जो बेसिकली इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी के मेंबर नेशंस हैं उन्होंने एग्री कर लिया है कि भाई दो साल का एक रोड मैप जो है हम बेसिकली फॉलो करेंगे, जो डीप सी माइनिंग को रेगुलेट करने के लिए एक उन्होंने क्या है ब्लूप्रिंट निकाला, एक रोड मैप है। डीप सी माइनिंग होता क्या है, देखो गहरे समुद्रों में है ना, खासकर 200 मीटर की गहराई पर जाकर जब आप ओशन के जो रिसोर्सेज हैं उनको एक्सप्लॉइट करते हो, ओशन के जो रिसोर्सेज हैं उनको यूज़ करते हो, तो बेसिकली क्या है तरीके से वहाँ से माइन करके जो है जो इम्पोर्टेंट चीज़ें उनको लेकर आ रहे हो। This is deep sea mining, very easy. यानी कि है क्या, ये एक प्रोसेस है कि जो मिनरल डिपॉजिट्स हैं उनको आप रिट्राइव कर रहे हो, और रिट्राइव कहाँ से कर रहे हो, जो डीप सी बेड होता है, यानी कि वो ओशन जो दो, दो सौ मीटर से बिलो होता है और लगभग दो तिहाई जो है ये टोटल सी फ्लोर का है। यहाँ पे काफी सारे मिनरल्स आपको जो है पॉलीमेटालिक नोड्यूल्स के रूप में देखने के लिए मिल जाएँगे। उन्हीं नोड्यूल्स को सकआउट किया जाता है बाहर और फिर उनको जो है बेसिकली प्यूरिफाई किया जाता है, उससे अलग-अलग मेटल्स को निकाला जाता है। देखो जो हमारे डीप सी है ना, गहरे समुद्र जो है वो फुल ऑफ बायोडाइवर्सिटी है। वहाँ पे बहुत सारी लिविंग ऐसे रिसोर्सेज भी हैं जिनका मेडिसिन में, अपने फूड में भी यूज़ कर सकते हैं। और ये जो बेसिकली आपके डीप सी हैं ये बहुत सारे फिशेस के लिए फूड और हैबिटेट का भी काम करते हैं। एंड दैट्स वाई यहाँ पे इन्वायरमेंटल कंसर्न्स भी आते हैं कि आप इतने गहरे समुद्रों को अगर डिस्टर्ब करोगे, अगर आप जो सी बेड है उसको बेसिकली एक्सप्लॉइट करोगे, उसकी माइनिंग करोगे, तो जो पूरा का पूरा एक मरीन इकोसिस्टम है वो डिस्टर्ब होगा। एंड हमें नहीं पता कि कितनी सारे स्पीसीज इस सब पूरी प्रोसेस में मर जाएँगे, बहुत सारी स्पीसीज के बारे में तो हमें पता भी नहीं कि वो एग्जिस्ट करते हैं, तो हमारे पता चलने से पहले क्या पता वो ख़त्म हो जाए। एंड फिर हमें ये भी नहीं पता कि ओशियंस पे ओवरऑल इन माइनिंग का क्या इफेक्ट देखने को मिलेगा। हम लैंड्स पे तो देख ही रहे हैं कि माइनिंग की वजह से क्या हो रहा है, ठीक है। तो इसलिए कहा जाता है कि भाई बेसिकली डीप सी माइनिंग के इन्वायरमेंटल कंसर्न्स भी हैं, बट यस इसको अलाउ किया जा रहा है तो ठीक है। अब देखो जो डीप सी माइनिंग है इसको रेगुलेट कौन करता है, तो जो इंटरनेशनल सी बेड अथॉरिटी है उसके द्वारा रेगुलेट किया जाता है। तो आप देखोगे ये एक ऑटोनोमस इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है और जिसको UN CLOS United Nation Convention on the Law of the Sea इसके जो है तहत 1982 में स्टैब्लिश किया गया था। लेकिन 1996 में ये एक ऑटोनोमस इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन के रूप में जो है ऑपरेशनल हो जाता है, ठीक है। आ, ये देखो एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जो भी आपके बेसिकली हाई सीज है, है ना, वहाँ पे जो माइनिंग वगैरह की एक्टिविटीज़ हैं, जो रिसोर्सेज हैं, उनको रेगुलेट करता है। मेन मैंडेट इसका यही है कि जो पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स होते हैं उनका एक्सप्लोरेशन करना, उसको रेगुलेट करना। पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स के बारे में मैंने अपनी प्रीवियस वीडियो में आपको डिटेल से पढ़ाया हुआ है, ठीक है। मेंबर की बात करें तो 169 मेंबर है, यूरोपियन यूनियन भी मेंबर है और भारत भी इसका सदस्य है, ये ध्यान रखिएगा। हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो किंगस्टन जमैका में इसका हेडक्वार्टर है, ठीक है। तो डीप सी माइनिंग को लेकर काफी सारे आर्टिकल्स आपको देखने के लिए मिल जाएंगे, दैट्स वाई इंपॉर्टेंट है। अब आपको समझ में आ जाएगा, कोई भी आर्टिकल आप पढ़ेंगे इसी के इर्द गिर्द जो है आपको मिलेगा। परफेक्ट है। चलिए नेक्स्ट टॉपिक की तरफ मूव ऑन करते हैं, that is conservation of Western Ghat. तो देखो अभी हमने थोड़ी देर पहले लैंडस्लाइड के बारे में पढ़ा ना, और हमने ये भी पढ़ा वो लैंडस्लाइड कहाँ पे, महाराष्ट्र में हुई है। तो महाराष्ट्र मतलब वेस्टर्न घाट का एक पार्ट है, राइट है, आप कह सकते हैं वेस्टर्न घाट और महाराष्ट्र का अपने आप में एक लिंक है। तो फिर से एक आप कह सकते हैं नज़र गई है लोगों की कि जो बेसिकली गाडगिल रिपोर्ट आई थी, है ना, उन्होंने जो रिकमेंडेशन दी थी शायद उनको लागू करने का टाइम आ चुका है। तो सबसे पहले तो देखो वेस्टर्न घाट के बारे में एक बेसिक इंफॉर्मेशन है ना। ये जो पूरी की पूरी आप पट्टी यानी कि जो भारत का बेसिकली वेस्ट कोस्ट है, इसके पैरेलल जो ये आप देख पा रहे हो एक माउंटेनियस सा रीजन है, काफी ज्यादा रिच बायोडाइवर्सिटी है, ये आपके वेस्टर्न घाट है। करीब 1600 किलोमीटर लंबी एक चेन है। और देखिए मैंने बताया था आपको कि केरला, महाराष्ट्र, गोवा, गुजरात, तमिलनाडु, कर्नाटका से होकर ये गुजरती है। इसको यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट के रूप में भी मान्यता प्राप्त है और काफी ग्रेट सिग्निफिकेंस यहाँ की है। अब देखो किस किस तरीके से वेस्टर्न घाट हमारे लिए फायदेमंद है। पहली बात, यहाँ की जो बायोडाइवर्सिटी है, तो वो इतनी ज़्यादा विविध है, इतनी ज़्यादा बेहतरीन है कि इसको एक बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट भी माना जाता है, ठीक है। इसके अलावा आप देखोगे मानसून को इन्फ्लुएंस करता है। दरअसल अरब सी से जो मानसून वाली हवाएँ यहाँ पे आती है उनको ये रोकता है, ये हवाएँ ऊपर की तरफ उठती हैं, ठंडी होती है और बारिश यहाँ पे कर देती हैं। तो इस वाले हिस्से में आपको काफ़ी जो वेट वेदर देखने के लिए मिलेगा। अपोजिट साइड एक रेन शेड एरिया यहाँ पे बनता है। दूसरा अगर आप देखोगे तो क्लाइमेट का ये रेगुलेशन भी करते हैं। तो जो ट्रॉपिकल एनवायरनमेंट यहाँ का बना हुआ है वो बेसिकली इन वेस्टर्न घाट की वजह से ही बना हुआ है। बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट तो ये है ही, राइट है। आपको बहुत सारी ऐसी एंडेमिक स्पीसीज यहाँ पे देखने के लिए मिल जाएंगी जो पूरे वर्ल्ड में कहीं नहीं मिलती सिवाय इन वेस्टर्न घाट्स के, ठीक है। तो इनको क्या है, प्रोटेक्ट करना बहुत ज़रूरी है, बट कुछ एक्टिविटीज़ की वजह से यहाँ पे काफ़ी खतरा देखने के लिए मिल रहा है। तो बेसिकली जो कमेटी हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे वो करेंगे कि गाडगिल वाली, ठीक है। तो आप देखोगे 2010 में जो मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरनमेंट है उनके द्वारा गाडगिल कमीशन जो है बनाया गया था। उन्होंने एक रिपोर्ट सबमिट की थी, उस रिपोर्ट में उनके की ऑब्जर्वेशंस थे, उनको यहाँ पे समझते हैं। इनको ध्यान से समझना प्रीलिम्स के लिए तो ये काम के हैं ही, मेंस में भी इनको ज्यों का त्यों आप लिख सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले बात तो ये कहा गया था कि देखो जो वेस्टर्न घाट है, है ना, करीब 64% जो वेस्टर्न घाट है उसको आप इको सेंसिटिव जोन या फिर इकोलॉजिकल जो आपके सेंसिटिव जोन्स होते हैं उनके रूप में डिक्लेयर कर दो, और इसको भी E S Z one, two and three में आप डाल दीजिए। वन में किसी भी तरह की डेवलपमेंट एक्टिविटी जो है उसको हॉल्ट कर दिया जाए, कुछ भी यहाँ पे कंस्ट्रक्शन वगैरह चल रहा है उसको हॉल्ट कर दिया जाए। देन इसके अलावा ये कहा जो माइनिंग इस जोन वन में हो रही है 2016 तक उसको कंप्लीटली फेज आउट कर दिया जाए। साथ ही ये कहा कि जो माइनिंग सेंसिटिव जोन दो में हो रही है उनको आप कंटिन्यू कर सकते हैं, बट उनका प्रॉपर सोशल ऑडिट हो, वो काफ़ी जो है स्ट्रिक्ट तरीके से रेगुलेट की जाए। साथ में बोला गया जो रत्नागिरी और बेसिकली सिंधुदुर्ग डिस्ट्रिक्ट है महाराष्ट्र की, जोन वन और टू में आती है, यहाँ पे कोई भी न्यू पॉल्यूटिंग इंडस्ट्री, चाहे वो कोल बेस्ड पावर प्लांट्स हो, वो यहाँ पे परमिट नहीं होनी चाहिए, ठीक है। क्या बोला गया, कोई भी न्यू पॉल्यूटिंग इंडस्ट्री यहाँ पे आप परमिट नहीं कर सकते। और बोला गया था जो एग्जिस्टिंग ऐसी इंडस्ट्रीज है उनको 2016 तक जीरो पॉल्यूशन पर जाना पड़ेगा। काफी सख्त जो है यहाँ पे इस कमेटी ने पॉइंट्स बताए थे, बट वेस्टर्न घाट के जो हालात हैं एक्चुअली में जो है उनके लिए हमें कुछ स्ट्रिक्ट कदम उठाने पड़ेंगे। जैसे क्या कहा, जो जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स होंगे उनको यहाँ पे अलाउ ना किया जाए, ठीक है। साथ में बोला गया प्लास्टिक के बैग बैग जो होते हैं उनको कम्प्लीटली प्रोहिबिट कर दिया जाए। एंड बोला गया जो कमर्शियल ट्री होती हैं, मोनोकल्चर, सिर्फ टी ही आप कल्टीवेट कर रहे हो, कॉफ़ी है, रबर है, कार्डमम है, तो इनको क्या है थोड़ा सा कम किया जाए, यानी कि मोनोकल्चर एक रूपी खेती को यहाँ पे क्या है एक तरीके से हतोत्साहित किया गया था, ठीक है। साथ में बताया गया था मोर सस्टेनेबल फार्मिंग प्रैक्टिसेस जो हैं उनको प्रमोट करने की ज़रूरत है वेस्टर्न घाट में। तो इस तरह की जो है बेसिकली चीज़ें यहाँ पे बताई गई थी। तो देखो ये ना काफ़ी सख्त नियम निर्देश है। अगर इसका एक वे फॉरवर्ड की हम बात करें तो हमें ना डेवलपमेंट वर्सेस जो हमारा एनवायरनमेंट है इसके बीच का एक बैलेंस का रास्ता निकालना पड़ेगा। तो सरकार को चाहिए कि जब भी किसी भी इंडस्ट्री को, किसी भी डेवलपमेंट एक्टिविटी को परमिट करें तो उसका प्रॉपर जो है एक ऑडिट होना चाहिए। एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट EIA, ये आपके बेसिकली क्या है, सिलेबस का पार्ट भी है, ये होना चाहिए। लोकल जो कम्युनिटीज़ हैं उनके साथ एक डिस्कोर्स होना चाहिए, तब जाके जो है चीज़ों को अलाउ करें। परफेक्ट है। चलिए तो यहाँ पे आज हमने काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को कवर किया। आई होप कि आपको सभी आर्टिकल्स समझ में आए हैं। एंड जाने से पहले एक बार मैं फिर से बता दूं, थर्टी फर्स्ट ऑफ जुलाई को हमारे जो एडमिशन्स हैं वो क्लोज हो रहे हैं जुलाई वाले बैच के, शाम को छः बजे से उसमें क्लासेस हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट तरीके से यहाँ पे आपकी पढ़ाई होती है, बहुत अच्छा माहौल है। कहते हैं ना यूपीएससी एस्पिरेंट के लिए माहौल ज़रूरी होता है, तो आप आकर देखिए बहुत ज़बरदस्त माहौल है। आपकी जो फैकल्टीज़ हैं वो आपके साथ दिन रात लगकर मेहनत करते हैं। आपका सपना हमारा सपना है। जितनी खुशी आपको होगी आपका यूपीएससी का एग्ज़ाम क्रैक होने पर, उतनी ही हमें भी होगी। तो आइए हमें ज्वाइन कीजिए और अपने यूपीएससी के सपने को साकार कीजिए। इस बैच के बारे में, नोट्स के बारे में, क्लासेस के बारे में, एनसीईआरटीज़ के बारे में, बुक के बारे में आप कुछ भी पूछना चाहते हैं, मेरे टेलीग्राम चैनल पर आप मुझे पिंग कर सकते हैं, यूपीएससी विद प्राची। जो मैंने क्लास ली है इसका पीडीएफ मैं आपको चैनल पर अपलोड कर दूंगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैं लेती हूँ आपसे विदा। आई होप कि आपको क्लास पसंद आई है तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा एंड मुझे बेहद खुशी होगी अगर आप कमेंट सेक्शन में जो है कमेंट करेंगे। Thank you so much everyone. अपना ध्यान रखिएगा, अपनों का ध्यान रखिएगा। जय हिंद।
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।